Hello guys, a very very good morning to all of you. Welcome back. So आज के इस शॉर्ट वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं टीडीएस के बारे में। So tax deduction at source. So TDS होता क्या है and how it work and कैसे आप अपने टीडीएस को रिटर्न लेते हैं, ये सारी जर्नी जिसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस अगर हम लोग बात करते हैं टीडीएस का, so tax deduction at source, ये आपका पूरा सीक्वेंस रहेगा, ठीक है। How it generally work, first will come to that particular point, ठीक है। देखो क्या होता है, let's say जैसे नाम से आपका पता चलता है, so tax deduction at source, ठीक है, सोर्स पे आपका टैक्स को डिडक्ट किया जाता है। It is a form of advance tax, ठीक है। ये आपका, इसको आप कैसे कर सकते हैं, it is a form of advance tax which is paid by taxpayer to the government of India और income tax department. Let's say अब एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। Suppose that you are working with some XYZ bank और एक्सवाईजी कंपनी, ठीक है। सो आप यहाँ पे काम कर रहे हैं, let's say your annual salary is 12 lakh, ठीक है। आपकी जो एनुअल सैलरी है वो है आपका 12 लाख रुपए, ठीक है। पर एनम आपका जो सैलरी पैकेज है that is 12 lakh rupees, ठीक है। सो अब देखो यहाँ पे जनरली क्या होता है, ये सोर्स से आपका डिडक्ट होता है। Let's say आपका नया नया जॉब लगा है एंड आपके कोई इन्वेस्टमेंट्स आपकी नहीं है, ठीक है। सो एक बिल्कुल फ्रेश केस आपका लेके चलते हैं। सो how company sources, आपका सोर्स क्या हो जाएगा फॉर this person ए, ठीक है। Suppose that we are calculating it for mister A who is working with XYZ limited. So source this आपका, अगर हम लोग बात करें इस पर्सन ए के लिए जो सोर्स है वो क्या है आपका एक्सवाईजी लिमिटेड है, ठीक है। सो जब एक्सवाईजी लिमिटेड इसको सैलरी देगी तो वो कहीं ना कहीं इसके टैक्स का कैलकुलेशन आपका करेगी। Let's say अगर हम लोग बात करें 12 लाख रुपीस का, ठीक है, तो 12 लाख रुपीस के ऊपर इसकी जो भी टैक्स लाइबिलिटी आपकी बनती है, ठीक। अब टैक्स लाइबिलिटी कैसे बनेगी, जैसे जो न्यू टैक्स रिजीम अभी हम लोगों ने पढ़ा था, कैसे पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है। सो 0 टू 3 लाख आपका नील, ठीक है, 0 टू 3 लाख नील। दूसरा आपका 3 टू 7 लाख कितना था आ, आपका फाइव परसेंट, ठीक है। 7 टू टेन लाख आपका ये है कितना 10%, ठीक है। 10 टू 12 लाख आपका कितना है, इट इज फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। देन 12 टू 15 लाख आपका कितना, it is twenty percent and more than 15 lakh आपका कितना है 30%. So this is our new tax regime which is proposed during the uh, Union Budget 2024. इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी किया था। Now first you have to calculate tax liability of this particular person as per the income tax slab, ठीक है। जैसे आपका इसका जो टैक्स स्लैब आता है वो कहां तक आता है, यहां तक आता है, ठीक है। सो 3 लाख रुपीस पे कोई भी टैक्स पे नहीं करना होगा। अब ये जो आपका 3 टू 7 लाख है, ठीक है, सो 3 टू 7 लाख रुपीस के ऊपर उसकी जो टैक्स लाइबिलिटी है वो कितनी है, 4 लाख, इसका एट द रेट ऑफ 5%, ठीक है। सो आपका 1 लाख का 5% 5,000, तो 4 का 20,000, so it is how much, 20,000, ठीक है, 20,000 ये हो गया, ठीक है। दूसरा 7 लाख से 10 लाख आपका कितना हो गया, 3 लाख, ठीक है। सो 3 लाख, 3 लाख का एट द रेट ऑफ 10% विच इज 30,000, 30,000 रुपये आपका हो गया, ठीक है। 10 लाख टू 12 लाख आपका, 10 लाख टू 12 लाख अगर हम सैलरी के केस में बात करें, ठीक है, इसके अलावा औरों के ऊपर भी हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। सो इट इज 2 लाख, 2 लाख का एट द रेट ऑफ 15%, ठीक है। सो इट इज हाउ मच आपका 30,000। तो इसकी overall tax liability, so tax liability of this particular person is, uh, uh, आपका, अब इसमें हमने एक थोड़ा सा एक चीज जो हमें स्टैंडर्ड डिडक्शन आपका करना होगा, ठीक है। सो स्टैंडर्ड डिडक्शन इज सेवन माइनस सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। सो स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना है आपका, 75,000 रुपीज है, ठीक है। सो वो आपकी इसकी इनकम में से डायरेक्टली डिडक्ट हो जाएगी, मींस आपका 12 लाख में से माइनस किया, आपका taxable income will be how much, 11.25 lakh after deducting standard deduction, ठीक है। हमने स्टैंडर्ड डिडक्शन को आपका जो, अ, स्टैंडर्ड डिडक्शन है उसको माइनस किया 75,000 से, ठीक है। So that's why we reach to this number, ठीक है। तो दैट मींस ये जो 2 लाख रुपए आपका है, ठीक है, इसके ऊपर आपके इसकी जो इनकम होगी, अ, 2 लाख पे नहीं लग के बल्कि 1.25 लाख का 15%, ठीक है। तो ये कितना होगा, एक बार जल्दी से कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। सो 1.25 लाख into, uh, 15% point one five, so it is 18,750, ठीक है। ये कितना होगा आपका 18,750, ठीक है। तो प्लस, uh, 30,000 प्लस आपका 20,000, so total tax liability is how much, 68,750। So this is the tax liability of this particular person, ठीक है, मिस्टर ए की आपका। अब इट इज डिवाइड बाय 12, ठीक है, 12 में हम इसको डिवाइड कर देंगे तो 5,700, तो अगर हम इसको करें डिवाइड बाय 12 तो इसका आपका जो आउटकम है, ठीक है, सो टीडीएस आपका हर विल बी कितना, 5,729 रुपीज, ठीक है। तो जब ये कंपनी इसको मतलब इसका पर मंथ, जैसे 12 मंथ्स का हमारा ओवरऑल इतना है टैक्स लाइबिलिटी विदाउट इन्वेस्टमेंट्स, ये आपका जा रहा है। तो अब यहाँ पे सेवन टीडीएस आपका है सेवन फिफ्टी सेवन, सॉरी, आपका 68,750, ये टैक्स लाइबिलिटी हो रही है इसके पास इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के लिए या नेक्स्ट असेसमेंट ईयर के लिए। सो पर मंथ आपका this will be per month. तो जब क्या होगा, जब कंपनी उसको पैसा पे करेगी, सैलरी आपका पे करेगी, तो आफ्टर अदर डिडक्शन जैसे आपका पीएफ है या अदर्स, ईपीएफ है या अदर्स, उसके बाद वो क्या करेगी, उसकी सैलरी में से 5729 आपका डिडक्ट करेगी and they deposit this particular one, ठीक है। क्वार्टरली बेसिस पे वो इसको आपका आ, कहीं ना कहीं आ, जो आपका आईटी डिपार्टमेंट है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, उसके पास आपका जमा करेगी, ठीक है। So it is a form of advance tax. ये क्या है आपका एक एडवांस टैक्स का फॉर्म है, ठीक है, जहां पे आपका जो सोर्स आपका है, ठीक है, जैसे मिस्टर ए का सोर्स है एक्सवाईजी लिमिटेड, जहां पे इसको 12 लाख रुपए पर एनम मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसकी जो ओवरऑल टैक्स लाइबिलिटी बन रही थी एज पर न्यू रिजीम वो आपका इतने बन रही थी। तो इसने क्या किया, ये जो कंपनी है इसने इसको जब मंथली बेसिस पर आपका सैलरी दिया तो उसमें से जो टीडीएस का अमाउंट है एडवांस टैक्स के रूप में उसको उसकी सैलरी से डिडक्ट करेगी and they will deposit this money with central government और आपका इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ डिपॉजिट करते जाएगी। फिर पूरे साल भर आपका ये पे करेगा। सपोज दैट इन बिटवीन इसने कुछ इन्वेस्टमेंट आपका जैसे घर खरीदा या कोई एजुकेशन लोन आपका उसका इंटरेस्ट पे करना शुरू किया, तो जो भी डिडक्शंस आपके हैं अलग-अलग सेक्शंस के अंदर, ठीक है, तो आप इसका एडवांस टैक्स इतना जमा हुआ है। जब ये इस पैसे को ये रिफंड कैसे लेगा, सपोज दैट एक्चुअल, uh, इसकी जो आपका एक्चुअल, uh, टैक्स लाइबिलिटी है दैट इज, suppose that 10,000, और इसने पे कर दिया आपका टैक्स पेड कितना है, एडवांस टैक्स आपका या जो टीडीएस है वो कितना पे हुआ है आपका 68,000, ठीक है, 68,750। तो ये जो बीच का डिफरेंस है 58,750, ये इसको आपका मिल जाएगा किसके थ्रू, आईटीआर के थ्रू। तो जब ये आपका इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेगा तो वहां पे अपनी इन्वेस्टमेंट को शो करेगा, उसके बाद ये पैसा इसका वापस हो जाएगा। तो जिसको आपका आईटीआर की डेट होती है 31 जुलाई तक, ठीक है, अप्रैल टू 31 जुलाई, और इसके बाद भी आप फाइल कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको कुछ पेनल्टीज आपका जो पे करनी पड़ती है। So this is the format आपका टीडीएस। अब ये तो सैलरी के केस में, अब TDS is not only applicable on, uh, salaries, it is like जैसे आपका जैसे कोई इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, uh, फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर या सेविंग अकाउंट के ऊपर, जहां पे अदर अदर लिमिट, जैसे से आपका एफडी के अंदर आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, पूरे साल भर के अंदर आपको 40,000 से ज्यादा का इंटरेस्ट मिला है, let's say you receive interest of 1 lakh rupees, तो 1 लाख रुपीस का 10% जब वो इंटरेस्ट आएगा, मतलब जब बैंक आपको इंटरेस्ट पे करेगा, they will deduct 10%, ठीक है, 1 लाख का 10% इज 10,000 एंड they will pay you nine, आपका 90,000, ठीक है। ऐसे ही जैसे कोई कॉन्ट्रेक्चुअल आपका कहीं पे अगर आप काम करें, ठीक है, जैसे आप कहीं पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करें फ्रीलांस आपका, तो वो भी आपको 10% का आपका, अ, टैक्स डिडक्ट करके आपको देंगे, और उस जो डिडक्शन है वो अपने पास ना रखिए बल्कि उसको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ आपका सबमिट करेंगे। जब आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न भरेंगे तो वहां पे 5 हेड मैंने आपको बताया था, इनकम फ्रॉम सैलरी, इसके अलावा income from capital gain, income from house property, income from, uh, uh, business and profession and other sources. तो जहां पे ये सब आपका जो डिस्क्लोजर होगा और उसके अकॉर्डेंस आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी और एक्चुअल टैक्सेस पेड का कंपैरिजन होगा। अगर आप, आपकी लाइबिलिटी कम होती है और आपने ज्यादा पे किया तो आपको रिफंड मिलेगा, और अगर आपका लाइबिलिटी ज्यादा है, आपने टैक्स कम पे किया है, so you have to pay amount to the government of India. इस तरीके से आपका ये पूरा गेम काम करता है, ठीक है। सो पहला स्टेप आपका क्या है, the payer deduct the tax from the payment. Payer means source आपका, ठीक है। अगर आप बैंक में काम करें तो bank will deduct that particular one, या अगर आपको इंटरेस्ट बैंक के थ्रू मिल रहा है, या आपका कैपिटल गेन हुआ है, या फिर आपका कोई जैसे कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल इनकम जहां से भी हो रही है वो सब, ठीक है। दूसरा, payer deposit the same with the government means IT department, ठीक है। फिर पेयर विल फाइल रिटर्न, ठीक है, क्वार्टरली बेसिस पे जमा करेंगे, राइट, रिटर्न फाइल, फाइल करते रहेंगे। Then at the end of financial year they issue, अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आपको फॉर्म 16 इश्यू किया जाएगा, जिसमें कितना टैक्स पे किया है आपने अभी तक का, कंपनी ने आपके बिहाफ में कितना टैक्स पे किया, वो सारा डिटेल जिसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। फॉर्म 16 के नाम से जिसको जाना जाता है, जो आपको आपका एम्प्लॉयर प्रोवाइड करता है, राइट। देन आपका payer issue TDS certificate to the payee and payee claim a refund of the TDS in the return form, जिसको हम लोग आईटीआर इनकम टैक्स रिटर्न के नाम से जानते हैं। तो ये पूरा जर्नी आपका जो इस पूरे उसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। आई होप सबको समझ में आया होगा, ठीक है। So, uh, TDS is the amount of tax which is deducted by the employer or deductor from the taxpayer and is deposited, uh, to the income tax department on behalf of him or her, right? So tax deduction at source is a type of advanced tax that the government of India levies on, uh, the, uh, periodic basis, uh, आपका सोर्स पे ही, ठीक है। The overall deducted TDS is, uh, claimed as, uh, a tax refund after a taxpayer file the income tax return आपका। अंडरस्टूड, क्लियर है सबको? तो ये बहुत सारे एरियाज आपका जहां पे, um, टीडीएस आपका एप्लीकेबल होता है। जैसे अगर हम लोग इनकी बात करें तो टीडीएस, टाइप ऑफ टीडीएस आपको क्या-क्या मिलेंगे अगर हम लोग इसमें देखते हैं, ठीक है। तो जिसमें आपका रेंटल इनकम है, ठीक है, या आपका सैलरी पेमेंट जैसे हमने एग्जांपल दिया, कॉन्ट्रैक्टर, अ, अमाउंट आपका है, अमाउंट अंडर एलआईसी आपको मिल रहा है, ठीक है, प्रोफेशनल फी, इंटरेस्ट आपका सिक्योरिटीज के ऊपर या एफडी आरडी इनके ऊपर, ठीक है, अ, सेविंग अकाउंट के ऊपर, अ, डीम्ड डिविडेंड्स अगर आपको मिला है, कमीशन अगर आपने रिसीव किया है ब्रोकरेज के फॉर्म में या इंश्योरेंस पॉलिसीज के फॉर्म में, तो ये मेजर मेजर एरियाज आपका जहां पे आपको टीडीएस डिडक्ट होता हुआ देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो ये पूरा गेम टीडीएस का, आई होप सबको समझ में आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं आप अपनी क्वेरीज कमेंट्स के अंदर लिख सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने साथी बैंकर्स के साथ या जो भी अदर आपके फ्रेंड्स लोग हैं उनके साथ जरूर शेयर करें। एंड हर सुबह 7 बजे हम लोग ये सेशन करते हैं, एक 10 मिनट का सेशन जिसमें आपको कुछ नई नई टर्मिनोलॉजीज और उन टर्मिनोलॉजीज के अराउंड जो चीजें हैं वो समझाने की कोशिश करते हैं। हमारा आइडिया है कि आपको एग्जामिनेशन में भी हेल्प करे, साथ ही साथ आपका जो पर्सनल लाइफ है, पर्सनल फाइनेंस है, उसमें आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग बन सके। सो आई होप आपको ये पहल पसंद आ रही होगी, ठीक है। जरूर बताएं कैसे लगा सेशन और अपने जो साथी लोग हैं उनके साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही कहते हैं। I will see you tomorrow at same time 7 AM, ठीक है। So this is it from my side. Thank you for watching this session. Bye bye. Take care all. Have a nice day. Thank you.